Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम रजत है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं GATE Engg Maths के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑल ब्रांचेस। हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं। फिलहाल हमारा टॉपिक चल रहा है रैंक ऑफ मैट्रिसेस। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, एक्स हमें एक मैट्रिक्स दी है X one X two up to X N is a n tuple non zero vector. The n cross N matrix V X into X transpose है rank one rank zero one is orthogonal rank N. ठीक है, सबसे पहले देखो हम ये अज्यूम कर लेते हैं ना कि ए बी सी, ठीक है, तो वन नॉन जीरो वेक्टर, अच्छा ठीक है, तो एक्स ट्रांसपोज किसके इक्वल आ जाएगा, ए बी सी, ठीक है, तो एक्स इंटू एक्स ट्रांसपोज तो मैट्रिक्स ही वन क्रॉस वन की आ जाएगी। आ, नहीं एक मिनट, एन टपल तो ये इस तरीके इस फॉर्म में होगा ना, क्योंकि इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से एन क्रॉस एन की मैट्रिक्स आ रही है, तो कॉलम वेक्टर होगा। ठीक है, three cross one X transpose is equal to A B C, तभी वी जो होगा एक्स इंटू एक्स ट्रांसपोज यानी कि A B C A B C, ठीक है, तो थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स आएगी, ये आएगा A square A B A C A B B square B C, ठीक है, A C B C C square, ठीक है। अब इसमें देखो ये तीनों रोज आपस में एक दूसरे का मल्टीपल नहीं है। अगर आप इसमें से ए कॉमन निकाल लो, ए बी सी बचा, इसमें से बी कॉमन निकाल लो, ए बी सी बचा, इसमें से सी कॉमन निकालो, ए बी सी, जैसे हमने पिछली वीडियो में भी सिमिलर क्वेश्चन किया था, ठीक है। तो इसका रैंक क्या आएगा, वन ही आएगा, ओनली एक ही रो इंडिपेंडेंट है, बाकी इससे मिलके बनी है ना। इसको आप मल्टीप्लाई करो बी बाय ए से, ये बन जाएगी, इसको मल्टीप्लाई करो सी बाय ए से, ये बन जाएगी, ठीक है, तो उसका रैंक आएगा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, A is a M cross N full rank matrix. Full rank मतलब जो भी आ, इन दोनों में से मिनिमम होगा, यानी एन, इसका रैंक एन है। And I is an identity matrix, let matrix A dash, A dash है जो है ए ट्रांसपोज इंटू ए का इनवर्स इंटू ए ट्रांसपोज, ठीक है। तो क्या होगा, देखो इसमें दो कन, एक कंसेप्ट थोड़ा अलग सा है कि जो नॉन स्क्वायर मैट्रिक्स उसका इनवर्स है ना, जैसे मान लो कि ए कोई फुल रैंक मैट्रिक्स है एम क्रॉस एन की, जिसका फुल रैंक का मतलब है कि इन दोनों में से जो भी मिनिमम आएगा, ठीक है, मैक्सिमम रैंक जितना हो सकता है वो। तो अगर एम लेस देन एन है तो ए होगा राइट इनवर्स ठीक है, मतलब नॉन स्क्वायर मैट्रिक्स के इनवर्स का मतलब ये है कि एक जैसे ए है एम क्रॉस एन की, तो एक एन क्रॉस एम की ए मैट्रिक्स होगी ए डैश, ठीक है, जिस दोनों को मल्टीप्लाई करने से आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ जाए, ठीक है। तो वो जो होती है इसके इक्वल आती है ए राइट इनवर्स अगर एम लेस देन एन हो, A transpose into A into A transpose का इनवर्स। अगर एम ग्रेटर देन एन है तो ए हैज लेफ्ट इनवर्स जो कि इसके इक्वल आता है, ठीक है। तो देखो ये सेम ही है, इट मीन्स ये ए डैश जो है ना ए का इनवर्स है, ठीक है। इट मीन्स अगर हम ए इंटू ए डैश करेंगे हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगी। ऑर्डर क्या होगा, ये क्या है एम इंटू एन है, ये एन इंटू एम होगा, तो ये एम इंटू एम आएगा, ठीक है। तो डायरेक्टली अगर हमें इस तरीके से करना हो ऑप्शन में, देखो ए इंटू ए ट्रांसपोज आई आ जाएगा, आई इंटू ए आई आ गया, तो ऑप्शन ए करेक्ट है, ठीक है। ए इंटू ए डैश है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा, उसका स्क्वायर आइडेंटिटी की इक्वल ही आना चाहिए, ठीक है, तो ये गलत हो गया। A into A dash identity equal आ गया, आइडेंटिटी इंटू ए तो ए के इक्वल आना चाहिए था। A into A dash identity matrix into A तो यहाँ पे भी ए ही आना चाहिए था, ठीक है। इस तरीके से हो जाएगा। अगर ये नहीं भी आता तब भी हम इसको थोड़ा आ, इसके ऑर्डर के हिसाब से चेक कर सकते हैं ना, कि मान लो ए का ऑर्डर क्या है, M cross N, A transpose का ऑर्डर क्या होगा, एन क्रॉस एम, ठीक है। तो जैसे ए डैश है is equal to A transpose into A, इसका इनवर्स इंटू ए ट्रांसपोज, ठीक है। सबसे पहले देखो हमारे पास ए ट्रांसपोज का ऑर्डर है एम इंटू एन, फिर ए है एम इंटू एन, फिर इनवर्स है, ठीक है, और ए ट्रांसपोज ऑर्डर है M into M, N into M, ठीक है। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से ऑर्डर आएगा एन क्रॉस एन, इनवर्स करेंगे तब भी हमेशा एन क्रॉस एन ही रहेगा, ठीक है, फिर एन क्रॉस एम, और ए डैश का आ गया फिर एन क्रॉस एम, ठीक है। सही है ना कि ये एम क्रॉस एन है या एन क्रॉस एम है, तो दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा, ठीक है, एम क्रॉस एम का। तो फिर हम ऑप्शन ए में चेक कर लेते हैं, ठीक है, कि एक का ऑर्डर है एम क्रॉस एन, फिर ए डैश का एन क्रॉस एम, फिर ए का एम क्रॉस एन, तो ऑर्डर जो आएगा फाइनल एम क्रॉस एन आएगा, और राइट हैंड साइड में भी ए का वही ऑर्डर है, ठीक है। फिर ऑप्शन बी में अगर चेक करेंगे हम एम क्रॉस एन और एन क्रॉस एम, फिर इसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है, जैसे स्क्वायर है यहाँ पे, स्क्वायर से तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा ऑर्डर का, तो ये आएगा एम क्रॉस एम जो कि इधर ए के इक्वल है, ठीक है, जिसका ऑर्डर एम क्रॉस एन है, तो गलत हो गया। ऑप्शन सी में चेक करेंगे, ऑप्शन सी में भी वही चीज़ है, देखो आ, पहले वाली ऑप्शन ए का, तो ऑप्शन ए का लेफ्ट हैंड साइड में ऑर्डर आया था एम क्रॉस एन, बट इधर तो हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, ठीक है, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स तो स्क्वायर मैट्रिक्स होती है, एम क्रॉस एम या एन क्रॉस एन की होगी, तो ऑप्शन सी भी गलत हो गया। डी में चेक करेंगे फिर वही कि लेफ्ट हैंड साइड में तो वही है ऑप्शन ए वाला कि एम क्रॉस एन, बट हमें पता है कि जो ए डैश है उसका ऑर्डर क्या है, एन क्रॉस एम।
ठीक है, तो अगर मतलब ये देख लो कि अगर हमें ये नहीं भी आता तब भी पॉसिबल है पेपर में क्वेश्चन सॉल्व करना। ठीक है, कोई भी नई चीज आती है तो कोशिश करें कि जो हमारे बेसिक कंसेप्ट है उसी को लगा के क्या पता क्वेश्चन बन जाए। ठीक है, तो इसका आएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है two matrix A and B given below. अब देखो इसमें ना कॉमा है यहाँ पे, अलग अलग है, ऐसा नहीं है कि इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से ये बन रहा है। ए दिया हुआ है, बी दिया है। If rank of A is N, rank of matrix B. देखो अब इसमें हम क्या कर सकते हैं कि देखो ए का डिटरमिनेंट निकालो तो P S minus Q R है, ठीक है। बी का डिटरमिनेंट निकालना तो आएगा P square plus Q square R square plus S square minus P R plus Q S P R, अच्छा P R plus Q S का स्क्वायर बन जाएगा ना तो, ठीक है, ये बनेगा P square R square plus P square S square plus Q square R square plus Q square S square minus P square R square minus Q square S square minus two P Q R S. ठीक है, तो कैंसिल क्या होगा ये, ठीक है, तो क्या हमारे पास ये नहीं बनेगा A square B square two A B, तो ये हमारे पास बन गया P S minus Q R का होल स्क्वायर। ठीक है, अब देखो अगर मान लो ए का रैंक टू है, it means ये नॉन जीरो है, अगर ये नॉन जीरो तो ये भी नॉन जीरो है, तो बी का रैंक भी टू आएगा। अगर ए का रैंक मान लो वन है, it means ये जीरो के इक्वल है, तो ये भी जीरो के इक्वल है, तो बी का रैंक भी वन आएगा। ठीक है, तो पी क्यू आर एस तो नॉन जीरो होंगे ही होंगे। ठीक है, तो it means दोनों का रैंक सेम ही आएगा, अगर ए का एन है तो बी का भी एन ही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है रैंक ऑफ मैट्रिक्स। ठीक है, ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है। सबसे पहले हम माइनस टू वाले रो को ऊपर लिख लेते हैं, बेटर रहेगा। Minus two, fourteen, eight, eighteen. ठीक है, और six, zero, four, four, fourteen, minus fourteen, zero, minus ten. ठीक है, अब अब ये भी कर सकते हो कि जरूरी नहीं कि हमें जैसे फोर्टीन को जीरो करना है कि इसी से करें, सबसे पहले हम इसको इससे माइनस करके थोड़ा छोटा भी कर सकते हैं। ठीक है, वो भी इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि हमें तो बस रिड्यूस ही करना है। तो या तो हम, क्योंकि इसको सेवन से मल्टीप्लाई करने से बहुत बड़ा आएगा कि हमें थोड़ा एफर्ट लगाना पड़ेगा। ठीक है, हम्म, थोड़ा हम कोशिश ये करते हैं सिंपलीफाई, सिंपल थोड़ा करने की। चलो are to पे तो लगा ही देते हैं, R two plus three R one, ठीक है। आर थ्री पे लगाते हैं हम कि R three minus R two, ठीक है, थोड़ा सा छोटा होगा, टू माइनस है ना, तो जीरो फोर्टी टू, आठ तीन चौबीस और चार अट्ठाईस, ठीक है, अठारह तीन छत्तीस, फिफ्टी फोर फिफ्टी एट, ठीक है। Fourteen minus six eight, minus fourteen, minus four, minus fourteen, ठीक है, करना ही पड़ेगा वैसे, कुछ ज़्यादा सिंपलीफाई नहीं लिख रहा है। फिर आर थ्री पे लगाया, R three plus four R one, minus two, fourteen, eight, eighteen, zero, forty two, twenty eight, fifty eight, तो zero, fourteen into four fifty six plus fourteen forty two, आठ चौका बत्तीस प्लस माइनस चार अट्ठाईस, अठारह चौक बहत्तर माइनस अच्छा फिफ्टी एट, ये सेम आ गया, ठीक है। तो R two R three same आ गया। अब जब आप आर थ्री पे लगाओगे operation, R three minus R two, तो आर थ्री जीरो हो जाएगी, तो दो ही नॉन जीरो रो बचेंगी, दो ही रैंक आएगा, ठीक है। तो वैसे अब सेवन से कर ही लेते हैं, ठीक है, इससे कुछ फायदा हुआ नहीं ज़्यादा, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेट ए एक मैट्रिक्स है जिसका एलिमेंट है A I J, I J one to N है, एन की value greater than equal to three है। ए आई जे जो एलिमेंट आएगा आई और जे को मल्टीप्लाई करने से आएगा, रैंक क्या होगा, ठीक है। तो मैं थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स लिख लेता हूँ, ठीक है। तो अगर देखा जाए आई का मतलब है रो, जे का मतलब है कॉलम, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स एलिमेंट आएगा वन इंटू वन, ये वन इंटू टू, ये वन इंटू थ्री, ये आएगा टू इंटू वन टू, ये टू इंटू टू फोर आएगा, ये टू इंटू थ्री सिक्स आएगा, ठीक है। ये थ्री इंटू वन थ्री आएगी एंट्री, ये थ्री इंटू टू सिक्स आएगा, ये थ्री इंटू थ्री नाइन आएगा, ठीक है। ये हमारा मैट्रिक्स है। तो वही देख लो कि क्या ये आपस में एक दूसरे का मल्टीपल नहीं है, ठीक है। इसको आप टू से मल्टीप्लाई करो ये बन रहा है, इसको आप थ्री से मल्टीप्लाई करो इस रो को ये बन जाएगा, है ना, कि one two three two four six थ्री सिक्स नाइन, ठीक है। हर रो, पहली रो को टू से मल्टीप्लाई करोगे सेकंड बनेगी, थ्री से करोगे ये बनेगी, एन क्रॉस एन है तो फोर से करोगे तो फोर बनेगी, ठीक है। तो एक ही रो हमारे पास लीनियरली इंडिपेंडेंट है, बाकी सब रो उसका मल्टीपल ही है, तो इसका रैंक आएगा हमेशा ऑप्शन बी वन, ठीक है। तो इसी तरीके से पाँच क्वेश्चन हमारे खत्म होते हैं इस वीडियो के। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो नीचे कमेंट कर सकते हो, और वीडियोस कुछ सीखा हो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.